दोस्तों नमस्कार, आज की इस ट्रेनिंग में आज आपको हम बताने वाले हैं आरसीएम के हेयर केयर प्रोडक्ट्स के बारे में। हेयर केयर प्रोडक्ट्स यानी जो आपके बालों की सुरक्षा देते हैं, जिसमें हेयर ऑयल्स है और हेयर के शैम्पूज हैं। तो आरसीएम के जो भी हेयर ऑयल्स है और आरसीएम के जो भी हेयर शैम्पूज हैं, उनकी हम जानकारी आपको देने वाले हैं। आज की ट्रेनिंग प्रोडक्ट ट्रेनिंग है, इसलिए आप सबसे गुजारिश है इसको एंड तक देखिए और हर एक प्रोडक्ट की नॉलेज ले लीजिए, जिससे आपको आगे किसी को बताने में काफ़ी आसानी होती है और यदि कोई कस्टमर आपसे कोई चीज़ पूछता है तो आपको बहुत आसानी रहती है। आरसीएम के हर एक प्रोडक्ट की नॉलेज हमारे पास होनी चाहिए, क्योंकि हम आरसीएम के एसोसिएट बायर्स हैं और हम जब कस्टमर को फेस करते हैं तो हमें हर एक चीज़ की नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी है। तो आइए दोस्तों, हम जानने वाले हैं आरसीएम के शैम्पू और आरसीएम के हेयर ऑयल्स के बारे में। चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले शिनॉल का रेविटलाइजर हेयर ऑयल, आरसीएम के जो शैम्पू हैं और आरसीएम के जो हेयर ऑयल्स हैं, इसके ब्रांड का नाम है शिनॉल। शिनॉल के लगभग सारे हेयर ऑयल्स और शैम्पूज हैं। तो सबसे पहला है शिनॉल का रेविटलाइजर हेयर ऑयल। सबसे पहले तो आपको नाम ध्यान में होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप कहिए कि ब्लू वाली बॉटल है, नीली वाली तेल है, ऐसा कुछ नहीं। आपको नाम हर चीज़ के ध्यान होने चाहिए। हर एक प्रोडक्ट का नाम ध्यान होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। आगे चलते हैं इसके की इंग्रेडिएंट के बारे में। एक तो होता है इंग्रेडिएंट यानी इस प्रोडक्ट में क्या क्या है, और एक होता है की इंग्रेडिएंट यानी इस प्रोडक्ट में ऐसा क्या है, यानी खास खास जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं उसे कहते हैं की इंग्रेडिएंट, जो इस प्रोडक्ट को बहुत ही खास बनाते हैं। तो इसके अंदर क्या है, जटामासी का एक्सट्रैक्ट है, जटामासी का हर्बल औषधि होती है, रोजमरी का ऑयल है, लेमन ऑयल है और विटामिन ई इसके अंदर डाला गया है। तो दोस्तों जटामासी एक्सट्रैक्ट के बारे में जो इसके फ़ायदे हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये जो भी फ़ायदे मैं आपको बताऊंगा ये एक इंग्रेडिएंट के फ़ायदे हैं दोस्तों। और दोस्तों ये इंग्लिश में लिखा है, मैं आपको हिंदी में समझाऊंगा। कीप स्कैल्प सॉफ्ट, जो स्कैल्प होता है, खोपड़ी होती है, उसको सॉफ्ट रखने का काम करते हैं जटामासी। जटामासी से जो बाल होते हैं वो शाइन भी करते हैं। जो बालों की ग्रोथ है, जो लंबे बालों के लिए ग्रोथ होती है वो जटामासी करती है। जटामासी डैंड्रफ को भी कम कर सकती है। जटामासी जो प्रीमेच्योर हेयर वाइटनिंग होती है, यानी असमय जो बाल सफ़ेद हो जाते हैं उससे बचाव का कार्य करती है। साथ में यदि हम इसकी मसाज करते हैं तो जो हमारी मेमोरी लॉस है उसके प्रिवेंशन के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। साथ में एंटी हेयर फॉल यानी बालों को झड़ने से रोकने में मदद करती है जटामासी का एक्सट्रैक्ट। तो ये था जटामासी। इसके बाद इसके अंदर टी ट्री ऑयल है। tea tree oil anti fungal होता है, फंगस नहीं होने देता है। स्कैल्प फंगल जो होता है यानी खोपड़ी जो होती है उसका जो फंगस हो जाता है उससे बचाव करने में फ़ायदा होता है टी ट्री ऑयल से। साथ में टी ट्री ऑयल जो बाल होते हैं उसको सिल्की भी रखता है और टी ट्री ऑयल का जो फ्रेग्रेंस होता है वो भी बहुत शानदार होता है। लेमन ऑयल है जो बालों को नेचुरली शाइन करता है और हेयर को सिल्की बनाने में मदद करता है, साथ में हेयर ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा है। इसलिए आपको पता है बालों में पहले नींबू लोग लगाते थे, कोई भी वो लेप वगैरह बनाते थे, बैटर बनाते थे, उसके अंदर लेमन का यूज़ होता था।
दोस्तों, रोजमरी ऑयल है जो हेयर मॉइस्चराइजर का काम करती है, यानी बालों में नमी प्रदान करने का काम करती है, खोपड़ी में भी नमी प्रदान करने का काम करती है। एंटी हेयर फॉल होती है, यानी बालों को झड़ने से रोकती है। साथ में इसकी फ्रेग्रेंस भी बहुत ही अच्छी होती है। तो ये सब है एक शिनॉल के रेविटलाइजर हेयर ऑयल के अंदर। दोस्तों, इसको यूज़ करने का तरीका आप सबको पता ही है। आपको रूट से लेकर के टॉप तक आपको अच्छे से इसको लगाना है और साथ में मसाज करनी है फिंगर टिप्स के माध्यम से। तीन से चार मिनट तक आप इसकी मसाज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद में हम बात करते हैं शिनॉल के हर्बल हेयर ऑयल के बारे में। हर्बल हेयर ऑयल यानी आपको नाम से पता लग रहा है, ये औषधीय गुणों से भरपूर होकर क्योंकि इसका नाम ही हर्बल है। दोस्तों, मैं आपको बताऊं इसके अंदर की इंग्रेडिएंट क्या क्या है। इसके अंदर आंवला है, ब्राह्मी है, तुलसी और राइस ब्रान ऑयल है। आप कहेंगे राइस ब्रान ऑयल तो खाने में यूज होता है, लेकिन इसको एक्सटर्नली भी यूज किया जाता है। तो दोस्तों, आइए इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले राइस ब्रान ऑयल के बारे में बात कर लेते हैं। ये विटामिन ई का बहुत अच्छा सोर्स होता है और विटामिन ई बालों के लिए पोषण का काम करता है। Protects hair from UV rays and pollution. जो सूर्य की यूवी किरणें होती है उससे जो डैमेज हो जाता है बालों में और पॉल्यूशन से जो डैमेज होता है उसको रोकने में मदद करता है राइस ब्रान ऑयल। साथ में हेयर के जो होल्स होते हैं उसको हेल्दी रखने का काम करता है। आंवला भी है इसके अंदर जो स्मेल से दूर रखता है बालों को। स्मेल जो आती है उससे दूर रखने का काम कौन कर रहा है? आंवला। न्यूट्रिशन देता है, बालों को भी पोषण की जरूरत होती है तो बालों को न्यूट्रिशन देने का आंवला काम करता है। आंवला के अंदर उचित पोषण होता है। नेचुरल ग्लोइंग यानी प्राकृतिक रूप से बालों को ग्लो देने का काम करता है आंवला और बालों को कर्ली होने से भी बचाता है आंवला। इसलिए आंवला का भी यूज़ किया जाता है। आपको पता है पुराने ज़माने में भी यूज़ करते थे आंवला को बालों के लिए और स्वास्थ्य के लिए, क्योंकि जो हर्बल चीज़ें होती है ना, ये जितनी इंटरनली हमारे लिए अच्छी होती है उतनी एक्सटर्नली भी अच्छी होती है। दोस्तों, इसके बाद में ब्राह्मी है। ब्राह्मी की बात करूँ तो इन्फेक्शन से बचाव करती है, इंसोमनिया जो एक रोग होता है उससे बचाव कर रही है। साथ में स्ट्रेस रिलीफ है, जब आप इसकी मसाज करते हैं तो स्ट्रेस रिलीफ भी होता है। साथ में स्कैल्प का जो इन्फेक्शन हो जाता है उससे भी ये बचाव करती है। इसके बाद मैं तुलसी की बात करूं, मैं तुलसी तो आपको पता है एंटीबैक्टीरियल होती है, भले आप वो एक्सटर्नली दो या इंटरनली लो। हेयर ग्रोथ के लिए तुलसी काफ़ी अच्छी होती है और जो ड्राइनेस हो जाते हैं बालों में, रूखापन, रूसा, रूसी वगैरह जो भी होती है, इन सबको दूर भगाती है। साथ साथ में बालों को उचित पोषण भी देने का काम करती है। इसके अंदर shinol nature cool oil है। नेचर कूल ऑयल नाम से पता लग रहा है ठंडा तेल है, यानी गर्मियों के लिए विशेषकर बना हुआ है। गर्मियों में जब आप थक जाते हैं, पूरे दिन की थकान हो जाती है, तो उसको भगाने के लिए काफ़ी काम आता है। इस, इसके कई इंग्रेडिएंट्स की बात करूँ तो आंवला है, नीम है, मंडूकारपिणी है, पुदीना है, नागरमोथा है, कपूर है, यानी काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर हैं। तो इसलिए मैं एक एक के बारे में आपको नहीं बताऊंगा, आपको मैं सम्मिलित रूप से इसके की बेनिफिट्स बताऊंगा। स्ट्रेस रिलीफ, जैसे कि मैंने आपको बताया था, पूरे दिन आपको जो थकान हो जाती है उससे भगाने में और थकान के बाद जो आपका स्ट्रेस वगैरह हो जाता है उसको भगाने में ये मददगार है, यदि आप रात को इसके अच्छे से मसाज कर लें तो।
इनकी इस मेमोरी पावर आपकी स्मृति को भी ये बढ़ाती है, क्योंकि इसकी मसाज काफ़ी अच्छी होती है। हेयर ग्रोथ के लिए तो अच्छी है ये, साथ में जो प्री मैच्योर वाइटनिंग होती है उससे बचाव करती है। जो इरेशन, खुजली, डैंड्रफ, रूसी, रूखापन, इन्फेक्शन, किसी भी तरह के बालों की जो बीमारियां होती है उससे ये बचाव करती है। साथ में बालों को उचित पोषण देने का काम करती है। साथ में जो स्प्लिट एंड्स हो जाते हैं, यानी दो मुँह बाल जिसको कहते हैं, उसको कम करने में भी इसका काफ़ी योगदान होता है। सॉफ्टर बालों को मुलायम सॉफ्ट रखने में काफ़ी मदद करती है और स्कैल्प की मसाज के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। एक तो बालों की मसाज होती है, लेकिन स्कैल्प की मसाज भी बहुत ज़रूरी होती है, जिससे बालों की रूट्स मजबूत होती है। रूट्स मजबूत हो जाती है जिससे बाल भी स्वस्थ रहते हैं। ये है की इंग्रेडिएंट्स इसके जो मैंने आपको पहले बताए थे। ब्राह्मी है, सिनेमनम है, यानी जिसको कपूर कहते हैं, नीम है, आंवला है, मेंथा अर्नेसिस है, ये साइंटिफिक नेम है, मेंथा का ऑयल है, भृंगराज है, नागरमोथा है, मंडू कार्पिणी इसके अंदर डाला गया है। ये फोटो से मैंने आपको एक बार बता दिया। अब जानते हैं शिनोल के सरसों हेयर ऑयल के बारे में। सरसों हेयर ऑयल, इसकी खास बात आपको मैं बता दूं पहले, इसके साथ में नीम भी डाला गया है। कई बार होता है कि आपने सरसों का तेल तो जरूर सुना होता है, लेकिन इसके अंदर नीम भी डाला गया है। इसकी आप मसाज भी कर सकते हैं और बालों में लगा भी सकते हैं। बहुत ही अच्छा तेल है दोस्तों। सरसों की बात करूँ तो सरसों तो आप जानते हैं ये पुराने ज़माने से चला आ रहा है। हेयर ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। एंटी हेयर फॉल यानी बालों को झड़ने से बचाव करने में काफ़ी मददगार होता है। साथ में डैंड्रफ से बचाव करने में भी काफ़ी मददगार होता है। बालों को शाइन करने में भी काफ़ी इसका अच्छा योगदान होता है। बालों को नमी प्रदान करने में और पॉल्यूशन से बचाव करने में इसका योगदान होता है। इसके अंदर एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं और इसके अंदर एंटी बैक्टीरियल गुण भी होते हैं। स्प्लिट एंड्स को ये कम करता है और बालों को उचित पोषण देने का भी काम करता है। इसके बाद में नीम है, मैंने आपको जैसा कि बताया, जो इसकी पावर को बढ़ा देती है, है ना। मार्केट से खास क्यों है हमारा तेल? क्योंकि ये नीम है इसके अंदर, तो नीम डाल दिया इसलिए ये बालों को खुजली से और जुओं वगैरह से बचाती है। एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, इन्फेक्शन वगैरह से बचाव करेगी और जो भी हेयर की दूसरी समस्याएं होती है, कोई भी रोग होते हैं, उससे बचाव करने में नीम काफ़ी सहायता देता है। इसलिए नीम और इसका योगदान काफ़ी अच्छा है। आप इसको लगाइए और शरीर में आप इसकी मसाज भी कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं कोकोनट हेयर ऑयल के बारे में। आरसीएम का जो कोकोनट हेयर ऑयल है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो नारियल का तेल है हंड्रेड परसेंट प्योर है। आप इस पर देखेंगे एडिबल भी लिखा हुआ है, यानी खाने योग्य भी है, इतना सारा ये प्योर है। सबसे बड़ी बात है दोस्तों, नारियल के तेल में बहुत पोषण होता है, इसलिए बालों के लिए सर्वोत्तम भी माना जाता है। ये हेयर ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। बेस्ट नेचुरल कंडीशनर। दोस्तों कंडीशनर को यूज़ करने की जरूरत नहीं है यदि आप इसको यूज़ करते हैं तो। नेचुरल हेयर जेल, आप जेल का महंगे महंगे जेल का प्रयोग करते हैं तो उसकी जगह भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आप देखेंगे जब आप इसको लगाएंगे सुबह सुबह तो आपके बाल सेट रहते हैं। ये हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस भी कहता है। लिप बाम, यदि आपको लिप पे लगाना है, हालांकि हेयर ऑयल के माध्यम से आप यूज़ कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको दूसरे यूज़ भी बता रहा हूँ आपको। लिप बाम, कई लोग लिप बाम लगाते हैं, उसकी जगह भी आप इसको लगा सकते हैं।
यदि आपको मसाज करनी है कहीं पर तो आप नारियल तेल का यूज़ कर सकते हैं। कहीं पर घाव हो जाता है, कहीं पर हल्का फुल्का घाव हो रहा है, हल्का फुल्का कहीं रशेस वगैरह हो रहे हैं, कहीं पर सूखापन ड्राइनेस वगैरह हो रही है, तो वहाँ पर नारियल का तेल लगाया जाता है। कहीं जलन हो रही है तो नारियल का तेल लगाया जाता है। यानी नारियल का तेल ऑलराउंडर है, आपको हर जगह इसको यूज़ लेना चाहिए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं शिनॉल के हर्बल शैम्पू के बारे में। हेयर ऑयल की कहानी यहाँ पर ख़त्म होती है, अब हम शैम्पू की ओर बढ़ते हैं। shinol herbal shampoo नाम से पता लग रहा है हर्बल है। इसके अंदर सबसे पहले मैं आंवला की बात कर रहा हूँ। आंवला है जो बालों को और स्कैल्प को मजबूत करता है, बालों को असमय सफ़ेद और सड़ने से भी रोकता है, बालों का झड़ना भी कम करता है, रूसी को कम करता है और ड्राई स्कैल्प में प्रभावी होता है। यानी ड्राई यानी सूखापन जो होता है उसको नमी प्रदान करने में काफ़ी योगदान होता है आंवला का। जूं वगैरह से भी ये बचाव करता है। हिना है इसके अंदर। हिना आप जानते हैं दोस्तों बालों को काला करने में सहायक होती है, इसलिए हर एक मेहंदी में भी हिना को डाला जाता है। हिना बहुत टाइम से यूज़ की जाती है बालों के लिए, तो इसको रामबाण कहा जाता है। इसमें प्रयुक्त विटामिन ई बालों को मुलायम भी करता है। बालों की सुंदरता के लिए हिना काफ़ी आवश्यक होता है और बालों को हर तरीके से पोषण देने का काम करता है और बालों को घना रखने का काम करता है हिना। बालों की कई समस्याओं को भी दूर करती है हिना। यानी हिना काफ़ी पारंपरिक औषधि है बालों के लिए। अब है शिकाकाई। शिकाकाई भी हिना के साथ में यूज़ की जाती है, बालों को चमकता और कोमलता प्रदान करती है, बालों में जूं और डैंड्रफ वगैरह जो हो जाता है उसको कम करने में भी सहायता करती है। मजबूत व घने बाल प्रदान करती है शिकाकाई और बालों में से इन्फेक्शन को भी दूर करने का काम करती है। ये हिना, शिकाकाई ये सब जो है ना पारंपरिक है दोस्तों, ट्रेडिशनल तरीके से यूज़ की जाती है, पहले से यूज़ की जा रही है। आयुर्वेदा में भी इसको काफ़ी महत्व दिया जाता है बालों के लिए। दोस्तों इसको बात करूँ तो इसको लगाना कैसे है वो आपको यहाँ पर लिखा हुआ है। वैसे कोई ऐसा कुछ खास नहीं है, जैसे आप नॉर्मल शैम्पू को लगाते हैं वैसे ही इसको लगाना है, जैसे नॉर्मल हेयर ऑयल को लगाते हो वैसे ही इन सबको लगाना है। इसको कोई और अन्य तरीका नहीं है यूज़ करने का। आइए बात करते हैं हेयर फॉल कंट्रोल शैम्पू। ये है शिनॉल का हेयर फॉल कंट्रोल शैम्पू। एक बार मैं बता देता हूँ आपको, हर तरीके के नाम आपको याद होने चाहिए। किसी भी प्रोडक्ट की जानकारी यदि आप ले रहे हो, ट्रेनिंग ले रहे हो, तो सबसे पहले आपको उसका नाम जरूर याद होना चाहिए, उसकी क्वांटिटी वगैरह भी याद होनी चाहिए। साथ में नाम में आप कभी गलती ना करें, इसको ऑरेंज वाला शैम्पू या बालों वाला शैम्पू ऐसा नहीं कह के अच्छे से आप नाम ले। पूरा शिनॉल हेयर कंट्रोल शैम्पू है, हेयर फॉल कंट्रोल शैम्पू है। और दोस्तों चलिए अब इसके की इंग्रेडिएंट के बारे में जानते हैं। ऑर्गन ऑयल है इसके अंदर, ऑर्गन ऑयल हेयर फॉल कंट्रोल से रोकता है, इसलिए इसका नाम हेयर फॉल कंट्रोल पड़ा है। हेयर रूट्स जो होती है, बालों की जो जड़ें होती है उसको मजबूत करने का काम करता है, जिससे बाल झड़ने से बच सके। एंटी डेंड्रफ होता है ये, साथ में इचिंग को रिमूव करता है। पॉल्यूशन जो होता है उससे बचाव करने में काफ़ी सहायता प्रदान करता है। इसको कंडीशनर की तरह भी यूज़ किया जाता है। सूर्य की यूवी किरणें होती है या कोई भी यूवी रेज होती है उससे बालों में सुरक्षा प्रदान करने का काम करता है ऑर्गन ऑयल। जो बालों पे केमिकल वगैरह लग जाता है पॉल्यूशन वगैरह से, कहीं पर काम करने से, उसको रिमूव करता है। आप रोज इससे सुबह या जब यूज़ करेंगे तो। साथ में बालों को पोषण देने का काम करता है और बालों को स्मूथ करने का काम करता है ऑर्गन ऑयल।
चलिए आगे चलते हैं। वीट प्रोटीन है इसके अंदर, जो हेयर शाइनिंग देता है, हेयर स्मूदर है और न्यूट्रिशन भी देता है और साथ में बालों को झड़ने से भी रोकता है। जिंक बेरी है इसके अंदर, बालों को शाइन करने का काम करता है, बालों में परफ्यूम देने का यानी एक अच्छी फ्रेग्रेंस देने का काम करता है और बालों में अच्छी ग्रोथ भी देता है। इस शैम्पू में काफ़ी अच्छी फ्रेग्रेंस है, आप इसको लगाएंगे तो काफ़ी रिफ्रेशमेंट का भी महसूस आप करेंगे। अब है एंटी डेंड्रफ शैम्पू, शिनॉल का एंटी डेंड्रफ शैम्पू। इसके बारे में आपको बताऊं तो इसके अंदर पपैया एक्सट्रैक्ट, जो एंटी डेंड्रफ होता है, डेंड्रफ से बचाव करता है, जो गंजापन होता है उसमें काफ़ी प्रभावी गुण होते हैं इसके, स्कैल्प को फूड देने का काम करता है, हेयर को ग्लो करता है, साथ में ये भी नेचुरल कंडीशनर की तरह यूज होता है। इसके बाद में इसके अंदर रोजमरी एक्सट्रैक्ट भी है, जो हेयर रूट्स को स्ट्रॉन्ग करते हैं, डंड्रफ से बचाते हैं, इची हेयर जो होते हैं उससे रिलीफ देते हैं और एक अच्छी फ्रेग्रेंस देते हैं शैम्पू को। अब दोस्तों है व्योमिनी का मोरिंगा शैम्पू, ये शिनॉल का नहीं है, अब ये व्योमिनी का है। व्योमिनी के जो प्रोडक्ट्स हैं इसके अंदर मोरिंगा एकदम कॉमन रहता है, लेकिन इसके पास में और भी कई सारी चीज़ें हैं, आइए जानते हैं। इसके अंदर नेचुरल कंडीशनर के लिए यूज होगा, ये माइल्ड सर्फेक्टेंट है, 100% नेचुरल एंटी डेंड्रफ एजेंट है और इसके अंदर मोरिंगा का अर्क भी डाला गया है। शैम्पू पैराबिन फ्री है, सिलिकॉन फ्री है, पीएच बैलेंस्ड और सल्फेट फ्री भी है, जिससे ये शैम्पू काफ़ी हर्बल हो जाता है और एकदम ईजी टू यूज हो जाता है। व्योमिनी शैम्पू इसके अंदर नेचुरल कंडीशनर है, इसलिए बालों का लचीलापन बनाए रखती है और टूटने से भी रोकता है, अपने बालों को स्वस्थ और मैनेजेबल बनाए रखता है। माइल्ड सर्फेक्टेंट है जो कि प्राकृतिक रूप से पौधों और सब्जियों से बनाया गया है, हर तरह से बालों और किसी भी जलवायु की परिस्थिति के लिए उपयुक्त है। चमकदार, लंबे और मजबूत घने बाल देने के लिए भी सहायक है। ये एक नेचुरल एंटी डेंड्रफ एजेंट है, स्कैल्प को स्वस्थ बनाए रखता है और प्रभावी रूप से रूसी को हटाता है। मोरिंगा है इसके अंदर जो चमकदार, मजबूत और घने बाल देता है और नमी युक्त बाल भी देता है। आइए दोस्तों इसके बाद में जानते हैं vyomini moringa hair oil के बारे में। हेयर ऑयल एक छूट गया था जो व्योमिनी मोरिंगा था, इसलिए हमने इसको लास्ट में लिया है। इसके बारे में आपको बताऊं तो इसके अंदर मोरिंगा तेल है जो बालों को गहराई से कंडीशन करने में मददगार होता है, बालों को जड़ से मजबूत करने में मददगार होता है और बालों के विकास को बढ़ावा देने में मददगार होता है। तुलसी का तेल है इसके अंदर जो बालों का झड़ना कम करने में और स्कैल्प को स्वस्थ रखने में मददगार होता है। राइस ब्रान ऑयल भी इसके अंदर डाला गया है जो डेंड्रफ से लड़ने में मददगार होता है और बालों को घना करने में मददगार होता है। सूरजमुखी का तेल भी इसके अंदर है जो एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों के साथ रूसी और खुजली को कम करने में मददगार करता है। यानी इतने सारे इसके लाभ हैं और इसके इतने सारे इंग्रेडिएंट हैं दोस्तों। एक और बात है दोस्तों, ये थे सारे के सारे तेल। ये हमारा चैनल है जिसके अंदर इसकी इंडिविजुअल जानकारी भी दी गई है, आप इसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आरसीएम के हर तरीके से ट्रेनिंग्स वगैरह सब आपको इस चैनल पर मिल जाएगी, इसलिए इसको सब्सक्राइब अभी के अभी दोस्तों कर लीजिएगा।
दोस्तों, आज हमने एक्सटर्नल ब्यूटी के बारे में बात करी है, लेकिन अब हमेशा ध्यान रखना कि एक्सटर्नल ब्यूटी ही सब कुछ नहीं होती है। आपको अपने अंदर विटामिन, मिनरल्स, ओमेगा की भी पूरी ज़रूरत पूरी करनी होगी, जिससे आप अंदर से भी स्वस्थ रहेंगे और बाहर से भी स्वस्थ रहेंगे। यदि आप अंदर से उचित पोषण अपने आप को नहीं दे रहे हैं तो आपको बाहर से जब आप कुछ एंटी हेयर फॉल वगैरह शैम्पू वगैरह लगाएंगे तो उससे कोई फ़ायदा भी नहीं दिखता है, है ना। तो आपके जो अंदर कमी है पहले आप उसको जरूर पूरा कीजिए, बाद में आप बाहरी ब्यूटी को ध्यान दीजिए। दोस्तों, एक और इसी तरीके की ट्रेनिंग है जिसमें हमने nutricharge की सभी प्रोटीन जो भी है सबकी ट्रेनिंग हमने आपको दी थी, वो आप ट्रेनिंग जरूर देखिएगा। उसमें मैंने nutricharge के हर एक प्रोटीन के बारे में बताया हुआ है, आपका सारा कन्फ्यूजन भी दूर किया हुआ है और प्रोटीन भी बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है, इसलिए आपको वो जानकारी जरूर देखनी चाहिए। इस तरीके की अन्य ट्रेनिंग भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने आज की ट्रेनिंग को सुना। आज की ट्रेनिंग आपको अच्छी लगी हो, प्रोडक्ट अच्छे लगे हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने टीम में जरूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले इसी तरह की ट्रेनिंग के साथ में। धन्यवाद।